हेलो दोस्तों, welcome to Suresh k video channel. भाई इस गाड़ी के जितने भी लवर्स हैं ना, वो इसको आप ब्लैक माफिया बुलाएंगे ही बुलाएंगे, क्योंकि ये जो गाड़ी है ब्लैक कलर में आपके सामने आने के बाद आप इसको अलग ही निगाहों से देख रहे हैं, क्योंकि ये गाड़ी सुपर सॉलिड लग रही है भाई ब्लैक कलर में। मैंने आपको बहुत दिन पहले एक अपनी शॉर्ट वीडियो में बताया था कि मारुति अब अपनी हर गाड़ी को ब्लैक कलर में लेके आएगी। वो मार्केट में धीरे धीरे सारी गाड़ियां जो है अपनी ब्लैक कलर में लेके आ रही है। Wagonr Zxi plus variant ये खड़ा है, आप ही देख रहे हैं ब्लैक कलर में है। एंड इसके अलावा सिलेरियो और एक्सएल सिक्स, ब्रेजा, बहुत सारी गाड़ियाँ जो है वो ब्लैक कलर में आ रही हैं। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा क्या ब्लैक कलर आप जब खरीदेंगे तो कुछ Extra पैसे देने पड़ेंगे, कितनी Waiting पर मिलेगा, कहाँ जल्दी अवेलेबल होगा, वो सारी चीज़ें मैं आपसे इस वीडियो में शेयर करूंगा। एंड एक छोटा सा सिंपल एंड शॉर्ट रिव्यू इस ZXi plus variant का हम इस वीडियो में रखने वाले हैं। तो वीडियो को ना लास्ट तक ज़रूर देखना आप। और ओवरऑल ना लुक देखिए गाड़ी का, कितना सुपर सॉलिड लुक लग रहा है। इसको हम बोलते हैं मिडनाइट ब्लैक कलर। ये मिडनाइट ब्लैक कलर होता है जो कि हल्का सा चमकीला होता है। अब आप ओवरऑल लुक देखिए गाड़ी का, फ्रंट प्रोफाइल से कितना सुपर सॉलिड लग रहा है यार, कितना अट्रैक्शन लग रहा है, कितना ज़्यादा आकर्षक ये कलर लग रहा है। फ्रंट प्रोफाइल आप देखेंगे वही dual split headlamps, grille and इस वेरिएंट में आपको चाबी वही मिलेगी, क्योंकि कलर के साथ साथ आपके माइंड में चला होगा यार हो सकता है गाड़ी में कुछ और भी चेंज हुआ हो, तो वो चेंज मैं आपको बताऊंगा कि इसके अलावा क्या चेंज हुआ है। हेडलैम्प्स वही हैं, वही आपको ZXi plus में फॉग लैम्प्स मिलेंगे, वही आपको आगे ग्रिल मिलेगी जिसको हम रेडिएंट ग्रिल बोलते हैं। और उसके अलावा जब आप देखेंगे इसका साइड प्रोफाइल, ठीक है, तो साइड प्रोफाइल में आपको देखने को मिलेंगे एलॉय व्हील्स, 15 इंच के फुली ब्लैक एलॉय व्हील्स आते हैं जो कि गाड़ी के कलर के साथ पूरा मैच कर रहे हैं। जब गाड़ी चलेगी ना तो आपको अंदाज़ा नहीं होगा कि भाई एलॉय व्हील कैसे हैं और गाड़ी कैसी है, क्योंकि ब्लैक है। ओ आर वी हम देखेंगे एल ई डी टर्न इंडिकेटर के साथ आते हैं। डोर हैंडल जो हैं इसके वो बॉडी कलर्ड के ही हैं, A pillar, B pillar, C pillar, अब तो तीनों पिलर ब्लैक ही हो गए हैं। एंटीना आपने ऊपर देख ही लिया। बाकी आप इंटीरियर देखेंगे ना तो इंटीरियर में आप ये मत सोचिए कि कोई चेंज है, भाई कोई भी माइनर मेजर चेंज नहीं है गाड़ी के इंटीरियर में और स्पेसिफिकेशन में, इवन इंजन में भी, रियर प्रोफाइल में भी कोई चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेगा। वही wiper defogger, high mount stop lamp, वही वैगनर की बैजिंग, पीछे वही दो पार्किंग सेंसर। और अगर आप बूट ओपन करके मैं आपको दिखाऊं तो वही 341 लीटर का बड़ा बूट स्पेस आपको इसमें मिल जाएगा। कोई भी भाई कटौती नहीं हुई है, आप ये चिंता छोड़ दीजिए। आप फ्रंट में देखिए नीचे वही आपको ZXi plus में फॉग लैम्प मिलेंगे, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। और, और, और ये जो है गाड़ी, ये दो इंजन सीसी के साथ आती है, एक आती है 1000 सीसी और एक आती है 1200 सीसी। L X I, V X I एक हज़ार सीसी में आता है, जेड एक्स आई और जेड एक्स आई प्लस बारह सीसी में आता है। एक हज़ार सीसी का जो इंजन है वो उनचास किलोवाट की पावर देता है पचपन सौ आर पी एम पे, एंड आपको सिक्सटी नाइन एन एम का टॉर्क देता है पैंतीस सौ आर पी एम में। बारह सौ सीसी वाला इंजन जो है वो छियासठ किलोवाट की पावर देता है छः हज़ार आर पी एम पे, एम एक सौ तेरह एन एम का टॉर्क देता है।
पावर फिगर्स।
इसकी बात हो गई। अब एक बार मैं माइलेज आपको बता देता हूँ। भाई माइलेज पहले के जैसा ही है, इंजन थोड़ा सा रिफाइंड हुआ है कलर के साथ साथ, बाकी माइलेज में कोई फ़र्क नहीं है। वही आपको चौबीस पच्चीस का एवरेज कंपनी क्लेम करके देती है।
और वही काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस है। एक बार वन शॉट में आपको इंटीरियर इसका दिखा देता हूँ, ठीक है। इंटीरियर आप एक बार चेकआउट कर लीजिए कि इंटीरियर में आपको क्या क्या चेंजेस है या नहीं है, वो आपको मैं पहले बता चुका हूँ, एक बार और रिपीट कर लेता हूँ, ठीक है। आप वही ट्रिम देखेंगे तो वही हार्ड प्लास्टिक चारों विंडो के controls, inner unlock door handle chrome में है, वही डुअल टोन इंटीरियर, वही सेवन इंच का smart play studio system. Trim आप एक बार देख लीजिए। एंड यहाँ पर सेंटर कंसोल में भी कोई चेंजेस नहीं है, वही फाइव गियर मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आती है। Smart play studio, Apple car play, Android auto के साथ आपको आ ही रहा है। और यहाँ पर ग्लव बॉक्स आप देखेंगे, ठीक है, तो ग्लव बॉक्स पहले के जैसा ही है। एंड एसी इसमें आपको मैनुअली मिलेगी, कोई अपग्रेडेशन नहीं है उसके अंदर। एसेसरी सॉकेट में भी कोई अपग्रेडेशन नहीं है, वही सारी चीज़ें हैं, ठीक है। वही centre console five gear manual transmission के साथ ये गाड़ी आपको मिलेगी, ठीक है। सेंटर कंसोल में वही सारा स्पेस है, कुछ चीज़ें और एक्स्ट्रा इंक्लूड नहीं की हैं। सीट्स की अगर मैं बात करूं तो वही मेलांग फैब्रिक सीट्स हैं, थाई सपोर्ट पहले की जैसी अच्छी है। वही वैगनार स्पेस के मामले में जानी जाती है, स्विफ्ट से ज़्यादा गाड़ी में स्पेस आता है, ये आप जानते हो। वही ग्लव बॉक्स आपको मिलेगा। और इसके अलावा आप एक बार भाई गाड़ी को ना आंखों से फिर से दोबारा से अच्छी तरीके से देख लीजिए, ओवरऑल लुक कैसा लग रहा है आप मुझे ये कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। बाकी अब ये गाड़ी आपको मिलेगी कहाँ, ठीक है, तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया हुआ है, आप कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं कितनी Waiting है, वो सारी चीज़ें। और उसके अलावा अगर आपको लगता है कि यार ये ब्लैक कलर हम लेते हैं तो उस पर पैसे आपको बढ़े हुए देने पड़ेंगे, नहीं भाई, आपको पैसे बढ़े हुए ब्लैक कलर पे बिल्कुल नहीं देने पड़ेंगे, कलर प्राइस सेम ही है, ठीक है। आपको वीडियो कैसे लगी, गाड़ी कैसे लगी, लाइक ज़रूर करना।